प्रिय विद्यार्थियों, मैं Dr. S.KUMAR, UP Rajarshi Tandon Open University Prayagraj, आप लोगों से ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से कुछ अपने प्रास्नातक और स्नातक स्तर पर संचालित इतिहास विषय में कोर्स के संबंध में आप लोगों से वार्तालाप करना चाहता हूं। वार्तालाप के संबंध में मैं कहना चाहता हूं कि जो आज हमारा हम लोग आज टॉपिक जो होगा भक्ति आंदोलन, मध्यकालीन भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन के विषय में होगा। भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन मध्यकालीन इतिहास में एक मोड़ साबित होता है, आप सभी लोग जानते हैं इस संबंध में। और भक्ति आंदोलन तेरहवीं से शताब्दी से लेकर मुगल काल तक इस संबंध में तमाम चर्चाएं की गई। उस समय से समाज कैसा था, उस समय की सोसाइटी कैसी थी हमारी। समाज को उस समय मुख्य रूप से हम लोग चार भागों में बांटते हैं। म-, जो उच्च वर्ग था, एक मध्यम वर्ग था, जनसाधारण वर्ग था। उच्च वर्ग में हमारे जो थे राजा थे, राजा के प्रधानमंत्री थे, जो उस समय सल्तनतकालीन समाज था, मुगलकालीन समाज था। उच्च वर्ग और जनसाधारण वर्ग और मध्यकालीन वर्ग था। मध्यकाल में हमारे वैश्य वर्ग आते थे, किसान आते थे। जनसाधारण वर्ग की स्थिति बहुत ही डवाडोल थी उस समय। और जो उस समय मुसलमानों के आक्रमण के कारण जो हमारी स्थिति बनती थी समाज में, बहुत ही अतिशय हिंदू बहुल क्षेत्र हो था, वहाँ पे स्थिति बहुत ही खराब थी। और इस वजह से हम लोग जो उस समय के साधु संत थे, जो उस समय के सूफी थे, हिंदू और मुसलमानों में सामंजस्य स्थापित करने के लिए, इसको बचाने के लिए, हिंदुत्व को बचाने के लिए आगे आए। और ये जो हम लोग का पाठ है भक्ति आंदोलन, सूफी आंदोलन, उसी के संबंध में है। मैं इसकी विस्तृत चर्चा करना चाहता हूँ, आपसे वार्तालाप करना चाहता हूँ। प्रिय शिक्षार्थियों, मेरा ये जो टॉपिक है भक्ति आंदोलन, सूफी आंदोलन, इसके उद्देश्य क्या क्या हैं, इससे मैं अवगत कराना चाहूँगा आप लोगों को, जो आज हम लोग इस क्लास में पढ़ेंगे। भक्ति आंदोलन के उदय के कारण से अवगत कराएंगे हम आप लोगों को, भक्ति आंदोलन की विशेषताओं से अवगत कराएंगे, संतों के जीवन चरित्र से अवगत कराना होगा हमें आपको। भक्ति आंदोलन के उस समय के प्रमुख संत कौन-कौन से थे, उनका प्रभाव समाज पे क्या पड़ा, भक्ति आंदोलन का स्वरूप समाज पे कैसा था, सूफीवाद के उदय के कारण क्या थे, सूफी दर्शन की विशेषता क्या थी, क्या-क्या विशेषताएं थी उस समय, मध्यकालीन समाज पे क्या पड़ा इसका, मध्यकालीन प्रमुख सूफी संत कौन-कौन से थे हमारे, कितने प्रकार के सूफी संप्रदाय थे उस समय, सूफी संत का भक्ति आंदोलन पर क्या प्रभाव पड़ा, और भारतीय संस्कृति में मुख्य रूप से सूफीवाद की क्या then थी और भक्ति आंदोलन की क्या भारतीय संस्कृति में देन थी, इन सब चीज़ों के पे हम अवगत कराएंगे आप लोगों को।
इसके बाद हम लोग तत्कालीन देखेंगे मुस्लिम समाज कैसा था हमारा, उस समय की सामाजिक स्थिति क्या थी, क्योंकि हमारा उस समय का शासन सत्ता सल्तनतकालीन और मुगलकालीन दोनों मुस्लिम समाज माना जाता था। उच्च वर्ग जितने भी थे उसमें ज़्यादातर उत्तर मध्यकाल में, मध्यकाल में शासक वर्ग मुख्य रूप से शासन सत्ता का भरपूर लाभ उठाता था। उलेमा वर्ग में, उलमा वर्ग, उलेमा वर्ग में उच्च जाति के लोग आते थे, उसमें उच्च अधिकारी, प्रधानमंत्री, जो जमींदार, सभी जमींदार वर्ग, इतने सभी वर्ग उलेमा वर्ग में आते थे। मध्यम वर्ग में मुख्य रूप से किसान, वैश्य, बिजनेसमैन, ये सब आते थे। और जनसाधारण में जो नीचे के लोग थे, जो हमारे दलित लोग थे, ये सब आते थे, जिनको कोई भी सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी। और सबसे मुख्य रूप से उस समय सल्तनत कालीन में समाज में दास प्रथा का मुख्य रूप से प्रचलन था। और फिरोज तुगलक के कार्यकाल में हम देखते देखते हैं उसके लिए एक अलग से विभाग बनाया गया था। और जब सल्तनत कालीन सत्ता स्थापित हुई तो पहला जो शासक शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक, वो भी दास समाज से ही आता था। मोहम्मद गोरी ने उसे दास के रूप में प्राप्त किया था। और दासों की स्थिति इतनी अधिक मजबूत थी कि सल्तनतकालीन जो शासन शुरुआत भारत में हुई वो दास वंश के भी नाम से जाना जाता है। और मुख्य रूप से इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश की बेटी रजिया, ये जितने थे ये दास वंश से ही आते हैं, इसीलिए दास वंश उस समय के समाज शासक वर्ग को कहा जाता है। तो दास और फिरोज तुगलक के शासनकाल में आते आते दासों की स्थिति बहुत ही मजबूत थी। और ये उस समय पूरे शासन सत्ता में दास प्रथा का जो विकृत रूप भी दिखाई देता है, जब ये दास हर जगह जमींदार के रूप में और उच्च पद को प्राप्त करते हैं। उस समय की जो जाति व्यवस्था थी मुख्य रूप से हमारी चार वर्णों पे आधारित थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और सबसे निचला वर्ग दलित वर्ग, ये चार स्थिति थी। और उस समय का जो बिजनेस था उसके आधार पर ही जाति व्यवस्था आधारित थी। इनको कोई भी सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी। और जब भक्ति काल सूफी आंदोलन ये व्यवस्था प्रभावित हुई और जब सूफी आए तो जाति जो निचला वर्ग था उसी को प्रभावित करने की कोशिश की, क्योंकि इनको कोई भी सुविधा उस समय समाज में उपलब्ध नहीं था। भारत में जब भक्ति आंदोलन की शुरुआत हम देख देखते हैं तो भक्ति का उद्भव मुख्य रूप से इसी आधार पर हुआ, क्योंकि समाज की सुविधाएं न होने की वजह से और मुसलम मुस्लिम आक्रमण होने के कारण समाज में प्रथा प्रथा और ये सब चीज़ों का और हिंदुओं पर जो अत्याचार हुआ उसके कारण जो उस समय का संत समाज था वो भक्ति की जो भक्ति का जो आंदोलन हम कहते हैं, उसके आगे के जो संतों ने सोचा कि हमारी जो हिंदू परंपराएं हैं उसको कैसे बचाया जाए, क्योंकि धीरे धीरे इससे पहले भी दसवीं शताब्दी में हम देखेंगे कि भक्ति आंदोलन का प्रभाव था और बौद्ध और जैन दोनों जो ये धर्म थे, इन लोगों ने भी हिंदू हिंदुत्व को परंपराओं को बचाने के लिए कार्य किया। लेकिन धीरे धीरे बारहवीं शताब्दी के बाद जब भक्तिकालीन की जो शाखाएं हम देखते हैं, एक निर्गुण शाखाएं थी, एक सगुण शाखाएं थी। निर्गुण शाखाओं में मुख्य रूप से कबीर, नानक ये लोग आते हैं और सगुण में चैतन्य महाप्रभु और ये लोग आते हैं। सगुण परंपरा, निर्गुण परंपरा में ये कहा जाता है कि कोई भी कोई भी आकार नहीं है, हमारा ईश्वर है उसका कोई आकार नहीं है। सभी एकेश्वरवाद पे एक तरह से विश्वास करते थे और मुख्य रूप से हम लोग कबीर और नानक का ही नाम लेते हैं। सगुण परंपरा में जो परंपराएं हमारे मूर्ति पूजा जैसे चलती थी उसी तरह चलेगी। इस, इस इसमें संत जो मुख्य रूप से चैतन्य महाप्रभु का नाम आता है, रामानंद का भी नाम आता है। रामानंद ने कभी विरोध नहीं किया इस चीज़ का कि वो निर्गुण प्रथा में या सगुण प्रथा में, क्योंकि वो जो पुराने परंपरा थी उसको उन्होंने कभी विरोध नहीं किया। लेकिन इनके जितने हम देखेंगे रामानंद के जितने भी अनुयायी थे, उनके जो बारह शिष्य माने जाते हैं, कबीर भी उसमें थे, लेकिन कभी उसका समर्थन उन्होंने नहीं किया। उन्होंने निर्गुण परंपरा में ही आते हैं, कबीर थे। रामानंद एक मुख्य रूप से उसमें देखते हैं कि हम समाज के, रामानंद ने जो कार्य किया, समाज को एकत्व करने का जो प्रयास किया उन्होंने, इसी वजह से उन्होंने कभी, रामानंद एक ब्राह्मण परिवार में जन्म लिए थे प्रयाग में, लेकिन कभी भी उन्होंने समाज को अलग करके नहीं देखा और उनके जो भी शिष्य थे को कबीर खुद ही जुलाहे थे और आपके उनके कई बार जो दलित जाति से थे उनकी शिष्याएँ महिलाएं भी थीं शिष्या, और इस वजह से हम आगे देखते हैं भक्ति आंदोलन के जो उद्भव के कारण थे मुख्य रूप से क्या थे। एक तो समाज में सरल धर्म की आकांक्षा थी, समाज उसमें बहुत ही परेशान था इस चीज़ को लेके कि ब्राह्मणवाद की जो जटिलता है समाज में, ब्राह्मणों की प्रभुता है, उसको इससे निकला कैसे, क्योंकि जो नीचे के लोग थे मुसलम मुसलमान उसको जो सूफी थे उनको अपने धर्म में सम्मिलित नहीं करना चाहते थे, रेगुलर उसकी कोशिश रही, इसीलिए उन्होंने छोटी जातियों पर इसका प्रभाव डाला ज़्यादातर। अब सूफी जो अपना खानकाह भी बनाते थे वो जा वो समाज के निचले वर्ग में ही जाके बनाते थे, जिससे इनको मोड़ा जा सके। तो जो हमारा संत समाज था इस चीज़ को उस समय समझा और उसने अपने धर्म को, सरल धर्म की ओर आकांक्षा को आगे बढ़ाया और जो ब्राह्मणवाद की जटिलता थी उससे मुक्त कराने के लिए उन्होंने एकेश्वरवाद का उन्होंने जोर दिया कि सभी समाज एक हैं, सभी ईश्वर एक हैं और सरल धर्म की आकांक्षा के कारण समाज में एक समाज का एक बड़ा वर्ग जो हिंदुत्व से कट रहा था वो धीरे धीरे समाज में पुनः प्रतिस्थापित हुआ।
दूसरा जो हम देखेंगे सामाजिक समानता की आकांक्षा, इसमें जाति प्रथा, अस्पृश्यता, विवाह। जाति प्रथा की जो जटिलता थी उसको धीरे धीरे लोगों ने ख़त्म किया। संतों ने अस्पृश्यता थी उस समय जो कि निचले तबके के लोगों को समाज में बहिष्कृत किया जाता था, साथ में बैठ नहीं सकते थे, रह नहीं सकते थे। एक तरह से उनकी स्थिति तीनों वर्गों की सेवा में लगी रहती थी, वो कटे रहते थे समाज से और समाज की विकास में कोई भी योगदान वो अस्पृश्य जाति नहीं देती थी। इसी तरह विवाह विवाह अगर किसी उच्च जाति से निम्न जाति में हो जाती थी तो उनसे होने वाले पुत्रों को कोई भी समाज में अच्छी स्थिति से नहीं देखा जाता था। तीसरा जो कारण हम देखते हैं कि मुसलमानों के जो अत्याचार थे उस समय, खासकर हिंदू समाज पे, उन्होंने जजिया कर लगाया था। जजिया एक तरह से वो मानते थे कि हम जो हिंदू समाज का रक्षा कर रहे हैं, चाहे समाज में रहने का अधिकार दे रहे हैं, उसके एवज में हम जजिया कर वसूल रहे हैं। साथ ही साथ हिंदू समाज में जो मंदिरों और मूर्तियों का विनाश किया जा रहा था, उसके वजह से भी जो बहुत सारे लोग इससे बचने के लिए मुसलमानों के साथ मुस्लिम धर्म ग्रहण कर रहे थे उस समय। चौथा जो है इस्लाम का प्रचार, जो हमारे सूफी थे उस समय निम्न जातियों को समानता का अधिकार दिलाने के लिए, क्योंकि हम देखते हैं इस मुस्लिम समाज में एकेश्वरवाद का प्रचलन था मुख्य रूप से। और एकेश्वर जो बाद में एक जो बाद में यही सूफी जो ले आया और भक्ति आंदोलन में भक्त संतों ने भी यही इसी चीज़ को निर्गुण संतों ने कहा कि एकेश्वरवाद की मानना चाहिए, निम्न जातियों में जो ये समानता की भावना आनी चाहिए वो एकेश्वरवाद के कारण ही आ सकती है। तो इसके कारण हिंदू समाज का जो संगठन था, इससे हमारे जो संत थे उसको किसी तरह इसको दृढ़ करना था, इसको बचाना था हिंदू समाज के संगठन को। और ये सबसे बड़ा कारण भक्ति संतों ने किया, क्योंकि इसके कारण हमारा जो हिंदू समाज था कम से कम ये हुआ कि इसको रोका जा सके, इस्लाम के प्रसार को कैसे रोका जाए, इस्लाम के प्रभाव को कैसे रोका जाए, इसको इन लोगों ने मुख्य रूप से भक्ति संतों ने इसमें विशेष रूप से योगदान दिया। इन्हें जितना कहा जाए, जो भी उस समय शुरुआत में थे, रामानंद जैसे पूरे देश का इन्होंने, रामानंद जी ने पूरे देश का भ्रमण किया और तब जाकर उन्होंने बनारस में मेन अपना स्थापित किया और वहीं से इन्होंने अपना भक्ति संतों ने, और मुख्य रूप से जो उस समय वैष्णो विष्णु भगवान की पूजा की जाती थी और उन्होंने राम को प्रतिस्थापित किया मुख्य रूप से, क्योंकि राम को वो मानते थे कि राम ने रावण को मार के राक्षस वंश का जो दमन किया, तो उसके वजह से उन्होंने राम को प्रतिस्थापित किया। और उसके आगे हम देखेंगे कि भक्ति आंदोलन का स्वरूप कैसा कैसा था, उसका तत्व कैसा था। भक्ति आंदोलन का स्वरूप मुख्य रूप से आडंबर विहीन सरल धर्म था और उसमें निर्गुण एकेश्वरवाद था और कर्मकांड का विरोध उस समय इन्होंने किया। जितने भी एकेश्वरवादी निर्गुण संत थे उन्होंने कर्मकांड का विरोध किया, मूर्ति पूजा का विरोध किया। और जितने उस समय रामानंद इसमें नहीं थे, रामानंद जी ने कभी वेदों का खंडन नहीं किया, कभी उपनिषदों का खंडन नहीं किया। उन्होंने कर्मकांडों का विरोध जरूर किया, लेकिन खुले मन से कभी उन्होंने जो परंपराएं हमारी चल रही थी उसका विरोध नहीं किया। मुख्य रूप से मैं विरोध देखते हैं निर्गुण संतों में तो कबीर का था। कबीर ने हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों का विरोध किया मुख्य रूप से, और इन्होंने आगे चल के मूर्ति पूजा का जो विरोध किया निर्गुणवादियों ने, ईश्वर में जो दुर्गुण थे, निराकार थे तथा सर्वव्यापी थे, एक उनका कहना था कि एकेश्वरवाद, राम और रहीम एक ही हैं। बहुदेववाद जितने का विरोध किया हिंदू धर्म में, बहुदेववाद उस समय बहुत था, उसका उन्होंने विरोध किया। उन्होंने मनुष्य की मात्र की समानता पर जोर दिया। जाति पाति को उन्होंने कहा कि ये बेकार की चीज़ें हैं, जाति पाति का बंधन नहीं होना चाहिए समाज में। भक्ति के द्वारा ही उनका कहना था, भक्ति संतों का, भक्ति के द्वारा ही मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है, क्योंकि जब तक हम ईश्वर से साक्षात्कार नहीं करेंगे तब तक मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती है। और भक्ति का मैं हम लोग देखते हैं, भक्ति का जो विशाल रूप देखते हैं वो चैतन्य महाप्रभु के समय देखते हैं, एक तरह से देखा जाए। रामानंद द्वारा कबीर और रविदास को शिष्य बनाना समाज में एक समानता का कारण था, क्योंकि रविदास दलित जाति से आते थे, कबीर जुल्हा जाति से आते थे। तो इन लोगों को शिष्य बनाना रामानंद जी ने दिखाया कि मनुष्य मात्र की समानता से ही समाज को आगे बढ़ाया जा सकता है। दूसरी बात, इन लोगों संतों ने उस समय गुरु के महत्व पर बल दिया, क्योंकि उनका कहना था कि गुरु के बिना ज्ञान नहीं मिल सकता, क्योंकि गुरु ही हमें ईश्वर से साक्षात्कार करा सकता है। इस कि कबीर द्वारा कहा गया है ये कि गुरु गोविंद दो खड़े काको लागो पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो उन्होंने गुरु को भगवान से भी ऊपर माना, क्योंकि भगवान ईश्वर साक्षात कराने वाला गुरु ही हो सकता है, कोई दूसरा नहीं हो सकता। उन्होंने एक हिंदू मुस्लिम एकता पर जोर दिया, क्योंकि उस समय जो शासक जाति थी मुस्लिम, उस समय समाज में अगर एक नहीं हो तब तक वो अपनी हिंदू समाज को बचाया नहीं जा सकता था। इसलिए उस समय इसलिए हिंदू मुस्लिम एकता पर कबीर ने भी जोर दिया, नानक ने भी जोर दिया, रविदास ने भी जोर दिया, चैतन्य ने भी जोर दिया, और उसके बाद इनके शिष्य नामदेव के शिष्यों ने भी, हिंदू मुसलमान दोनों थे। तो उस समय का हम समाज देखते हैं कि हिंदू और मुस्लिम एकता पर सभी भक्ति संतों ने विशेष रूप से जोर दिया। संन्यास का विरोध भक्ति संतों ने किया, कबीर ने खासकर किया, क्योंकि उन्होंने पारिवारिक जीवन जीते हुए, जुलाहे का कार्य करते हुए धार्मिक जीवन को बिताया। और उस समय के जितने भी संत थे, रामानंद सन्यासी ने संन्यास का विरोध नहीं किया रामानंद जी ने।
कबीर ने मुख्य रूप से विरोध नहीं किया। उस समय की जो धार्मिक सहिष्णुता थी, संतों द्वारा सभी धर्मों की आधारभूत एकता को स्थापित करना, धार्मिक कट्टरता को कम करना, उस समय निम्न वर्गों का जो उत्थान था हुआ, क्योंकि हम देखते हैं कि रामानंद के जो बारह शिष्य थे उसमें धन्ना जाट था, सेना जो था नाई था, रविदास जो चमार थे, कबीर को मुसलमान माना जाता है क्योंकि कबीर के मरने के बाद ये माना जाता है कि जुलाहे के रूप मुसलमान ही थे, क्योंकि हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों से उनका अंतिम संस्कार किया गया था। और एक चीज़ देखते हैं भक्ति आंदोलन का जो महत्व है, विशेष रूप से हमारी क्षेत्रीय भाषाओं का जो प्रस्फुटित हुआ, क्षेत्रीय भाषाओं में साहित्य का निर्माण किया गया। रामानंद जी ने हिंदी में, कबीर ने कई भाषाओं को मिला के उस समय जगह जगह उन्होंने अपना प्रवचन दिया। तो क्षेत्रीय भाषाओं का जो साहित्य निर्माण किया गया, भक्ति गीतों के लिए स्थानीय भाषाओं का इस्तेमाल किया गया। नानक ने विशेषकर पंजाबी में दिया, कबीर और नामदेव ने हिंदी में दिया, मीरा ने राजस्थानी में किया और नरसिंह मेहता ने गुजरात में गुजराती में किया, और जायसी और तुलसी, तुलसी हमारे अकबर के समकालीन थे और सूरदास भी अकबर के समकालीन थे। इन लोगों ने अवधी भाषा को अपनाया और इस वजह से उस समय अवधी भाषा का बहुत ही प्रचार प्रसार हुआ और इस समाज के निचले वर्ग में इन लोगों के जितनी भक्त परंपराएं थी ये जाकर प्रस्फुटित हुई। हिंदी साहित्य में भक्ति काव्य का स्वर्ण युग माना जाता है इसी वजह से। उस समय की हमारे मुख्य संत और उनकी परंपराएं क्या-क्या थी हम ये देखेंगे। मुख्य रूप से रामानंद को हम देखते हैं, सबसे बड़ा नाम है भक्ति आंदोलन के संतों में, मध्यकालीन भक्ति आंदोलन के संतों में। उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन को उन्होंने जीवंत किया था। बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में इन्होंने प्रयाग के कान्यकुब्ज ब्राह्मण परिवार में जन्म हुआ था, लेकिन इनकी जितनी कार्यस्थली थी वो बनारस में थी। वाराणसी में उन्होंने शास्त्रों का अध्ययन किया और इनके गुरु जो माने जाते हैं पुराने लेखकों ने, स्वामी राघवानंद से इन्होंने दीक्षा ली थी और इन्होंने मुख्य रूप से राम को इष्ट देव माना, क्योंकि उस समय राम की उतनी पूजा नहीं होती जितने विष्णु धर्म की होती थी। उस समय वैष्णव धर्म ज़्यादा माना जाता था साउथ से लेकर उत्तर तक। जो इनके रामानंद के जो बारह शिष्य थे उसमें छः ब्राह्मण थे, उसमें चार निम्न जाति के थे, दो स्त्रियां भी थी, पद्मावती और सुरसी सुरसीर। इससे हम देखते हैं समाज में जो भक्ति संतों ने कार्य किया कि समाज को कैसे एकजुट किया जाए, समाज में कैसे एकता स्थापित की जाए। कबीर जो उस समय मुसलमान थे उनको भी साथ में लिया और कबीर एक बाद में बहुत बड़ा नाम आता है। और इनका जो प्रचार का माध्यम था रामानंद का, हिंदी था, क्योंकि इससे पहले हमारी जो राजभाषा थी उसमें फारसी थी। हिंदी का प्रचलन निचले तबके में था, लेकिन कभी उस लेखक के रूप में, कभी लेख के रूप में, कभी इस तरह की चीज़ें जन सामान्य में नहीं प्रचारित होती थी। और उसके आगे हम देखते हैं कबीर को। रामानंद के बाद जो उनके शिष्य थे कबीर, ये निर्गुण संत थे। इन्होंने मूर्ति पूजा का खुला विरोध किया। ये माना जाता है कि ये विधवा ब्राह्मणी के पुत्र थे और बनारस के लहरतारा में ये एक जुलाहे द्वारा पाए गए थे।
जो उसका नाम नूरी था और उसकी पत्नी का नाम नीमा था, जिसके द्वारा उसका, उनका पालन पोषण किया गया। इनका जन्म ये माना जाता है श्रुतियों के अनुसार कि लगभग चालीस, चौदह सौ चालीस ईस्वी में हुआ था और इनके एक पुत्र कमाल और पुत्री का नाम कमाली था। लेकिन कभी इन्होंने कबीर ने कभी कोई शिक्षा प्राप्त नहीं की थी, इसीलिए इनकी जो भाषाएं हैं वो कुल मिली जुली है। अवधी भी है उसमें, राजस्थानी भी है, जो इतने जितने इनके दोहे हैं उसमें कई भाषाओं का, इसलिए इसलिए माना जाता है कि कबीर पंथी जो माने जाते हैं, इनके अनुयायी कबीरपंथी माने जाते हैं। और इन्होंने मूर्ति पूजा का भी विरोध किया, साथ साथ में मुसलमानों के अजान का भी विरोध किया और जितने कर्मकांड थे उसकी भी निंदा इन्होंने की। साथ साथ इनके जो वाणी का संग्रह, जो दोहों का संग्रह है, वो बीजक के रूप में है और बीजक के रूप में तीन भागों में है। ये रैमनो है, शब्द है और साखी, ये तीन माने जाते हैं। ये दूसरे मानवतावादी थे, एकेश्वरवादी भी थे। वाह आडंबरों को इन्होंने बिल्कुल आलोचना की, जितने भी कर्मकांड थे पहले। मूर्ति पूजा की आलोचना की। इस संबंध में एक बहुत ही प्रसिद्ध दोहा है इनका, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूँ पहाड़, ताते यह चाकी भली पीस खाए संसार। ये मूर्ति पूजी की आलोचना के संबंध में उन्होंने कहा कि पाहन अगर पूजने से हरि मिल जाए, पहाड़ पूजने से मैं पहाड़ को पूजूँ, और चा ताते यह चाकी भली पीस खाए संसार। इसी तरह उन्होंने मुस्लिम धर्म की आलोचना की कि कांकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई चिनाए, अत्ता चढ़ी मुल्ला बाग दे बहरा खा क्या बहरा हुआ खुदाए। तो कांकड़ पत्थर जोड़ के अगर मस्जिद लिया चुनाए तो क्या मुल्ला बाग दे के बहरा हुआ खुदा, क्या खुदा बहरा हो गया है जो चिल्लाना पड़ रहा है। इस तरह की हम चीज़ें देखते हैं कबीर के दोहों में। उन्होंने गुरु की महत्ता पर जोर दिया, क्योंकि इनका कहना था कि गुरु के बिना ईश्वर को हम लोग प्राप्त नहीं कर सकते हैं, और एकेश्वरवाद पे इसीलिए उन्होंने जोर दिया कि गुरु की महत्ता ही, गुरु मुख्य रूप से उन्होंने कहा कि गुरु की महत्ता होने के कारण हम इसके पास, ईश्वर के पास पहुंच सकते हैं। इन्होंने शक्ति की महत्ता पर जो भी जोर दिया, क्योंकि जो श्रम शक्ति है उसके बिना हमारा समाज नहीं चल सकता, इसलिए उन्होंने श्रम शक्ति की महत्ता पर भी जोर दिया। उन्होंने मुख्य रूप से हिंदू मुस्लिम एकता की भी बात की। उनका वास्तविक उद्देश्य था कि हिंदू मुस्लिम एकता बनी रहे, समन्वयवाद पे इन्होंने विश्वास ज़्यादा जोर दिया। इसीलिए उन्होंने देखते हैं कि इनके भी जो शिष्य थे हिंदू मुस्लिम दोनों थे, और इन्होंने समाज के निचले वर्ग को भी बहुत प्रभावित किया कबीर ने। इसीलिए इनके जो मानने वाले अनुयायी हैं उनको कबीरपंथी के नाम से जाना जाता है। इनका मुख्य रूप से जो दर्शन है वो परम ब्रह्म को इन्होंने मूल तत्व माना, संसार को इन्होंने मिथ्या एवं माया से परिपूर्ण माना। उनका दर्शन वास्तविक था, उनका जो वास्तव में समाज चल रहा उस दर्शन पर वास्तविक था। उन्होंने परंपरावादी चीज़ों को उन्होंने नहीं लाइक किया। उनकी आचरण था कि शुद्धता एवं कर्तव्यों के पालन पर उन्होंने जोर दिया। इनका पंद्रह सौ दस ईस्वी में मृत्यु हुई और अंतिम संस्कार इनको, इनकी पहले मैं बता बता चुका हूँ कि अंतिम संस्कार दोनों पद्धतियों, हिंदू मुसलमान दोनों पद्धतियों से किया गया। और गोरखपुर में एक मगहर जगह है जहाँ पे उनका समाधि है।
इसके बाद हम आते हैं इसी परंपरा में, भक्ति परंपरा में गुरु नानक देव को देखते हैं। गुरु नानक सिखों के प्रवर्तक माने जाते हैं मुख्य रूप से। और अभी अभी जब विवाद करतारपुर में माना जाता है, जब विवाद पाकिस्तान में वो बड़ी चर्चा में रहा करतारपुर, क्योंकि करतारपुर में नानक ने अपना बहुत लंबा समय जीवन व्यतीत किया। इनका जन्म जो माना जाता है रावी नदी के तट पर गुरु पूर्णिमा के दिन, इसीलिए गुरु को इन्होंने गुरु पूर्णिमा के दिन इनका जन्म हुआ तलवंडी नामक ग्राम में चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में एक खत्री परिवार में जन्म हुआ था। और इनका, इनके पिता का नाम कालूचंद मेहता था, जो गांव के पटवारी थे। बचपन में ही माना जाता है कि इनको संस्कृत, हिंदी और फारसी का बड़ा अच्छा ज्ञान हो गया था। और ये जब उस समय का जब समाज था जो वहाँ का, वो बहुत इनको लाइक करता था। इनकी जो प्रवचन थे बड़े चिंतनशील थे और इनको जब ये नौकरी भी मिली थी, लेकिन उन्होंने इसे छोड़ दिया था, क्योंकि हमेशा चिंतनशील थे तो लगे रहते चिंता में, पहाड़ों पे जाके चिंतनशील, चिन्ह अपना जाके वहाँ पे सांसारिक जीवन से अलग बैरागी टाइप से, शादी इन्होंने नहीं किया था, खैर सांसारिक जीवन से अलग बैरागी रूप में थे ये। समस्त भारत में जितने विदेशों में भी इन्होंने भ्रमण किया था, नेपाल माना जाता है, नेपाल इधर जितने आसपास के हमारे भारत के आसपास के जितने देश थे, इनका भ्रमण इन्होंने नानक ने किया था। अनेक संप्रदायों के संपर्क में भी आए थे और अंत में जो अभी मैंने बताया कि करतारपुर में ये जाकर बस गए थे और लंबे समय तक वहाँ रहे। इसीलिए करतारपुर की महत्ता है, जो अभी हम लोग देखते हैं पाकिस्तान में है और पाकिस्तान से भारत तक इसका कॉरिडोर बनाया गया है। इनके जो अनुयायी हैं उनके जाने के लिए, आने के लिए। पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई। उनके पद और गीत बाद में हमारी आदि ग्रंथ में संकलित किए गए और आदि ग्रंथ में हम देखते हैं तमाम जितने भी कुछ चिश्ती संप्रदाय के जो हमारे संत थे, सूफी थे, उनके भी इसमें समाहित किए गए हैं। कई पद जो हैं, ऐसा नहीं है कि आदि ग्रंथ में केवल इन्हीं के संकलित हैं, कई संतों के और सूफियों के भी इसमें लाए गए हैं विचार। नानक के जो मुख्य रूप से उद्देश्य हम लोग देखते हैं हिंदू धर्म में सुधार का था और ये उस समय कोई इन्होंने धर्म नहीं बनाया था, इनके अनुयायियों ने बाद में धर्म बनाया। केवल उनका उस समय का समाज जो था उसमें हिंदू धर्म में सुधार की इनकी कोशिश थी कि हिंदू धर्म में सुधार हो, धार्मिक समन्वय स्थापित करना चाहते थे। लेकिन कभी ये कबीर की समान आलोचना का मार्ग नहीं अपनाया कि दूसरे धर्मों की हम आलोचना करें जैसे कबीर ने किया था। हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों को इन्होंने आलोचना की, लेकिन नानक में ये नहीं मिलता कभी कि इन्होंने किसी धर्म की आलोचना की, बल्कि इन्होंने प्रेम और सहानुभूतिपूर्वक शब्दों का द्वारा समझाने पर बल दिया। जो इनका धार्मिक विचार था, इन्होंने वेद और कुरान की सत्ता को बिल्कुल अस्वीकार किया।
तो हम देखते हैं इन्हों ये भी एक तरह से एकेश्वरवादी थे एवं उनकी उनका उदारवादी दृष्टिकोण था। जाति प्रथा का इन्होंने विरोध किया। इन्होंने कहा कि जाति प्रथा कोई ऐसी चीज़ नहीं है, समाज में सभी जातियाँ समान हैं, सभी लोग समान हैं और जब तक पूरे समाज को एक साथ लेकर हम नहीं चलेंगे तक हम समाज का उद्धार नहीं कर पाएंगे। ये भी निर्गुण भक्ति के संत थे। ये हिंदू मुसलमान की एकता पर हमेशा बल दिए। इनका कथन था कि उस एकेश्वर की उपासना कर, उपासना करना चाहिए जहाँ अनेक मोहम्मद, ब्रह्मा, विष्णु, राम हैं, हमें उनकी महान उनको उपासना करनी चाहिए, न कि केवल एक इतने हमारे जो ब्रह्मा, विष्णु, राम और मोहम्मद की उपासना करनी चाहिए। हमें एकेश्वर की उपासना, क्योंकि सबसे ऊपर एकेश्वर ही है, जो ईश्वर है वही एक ही है। इन्होंने भी गुरु की महत्ता पर बल दिया, क्योंकि इनका भी यही मानना था कि जितने भी ईश्वरीय ज्ञान हैं गुरु के बिना नहीं प्राप्त कर सकते। और गुरु की इसीलिए सभी संतों ने, हम देखते हैं भक्ति आंदोलन में सभी संतों ने गुरु की महत्ता पर जोर दिया। समाज सुधार के क्षेत्र में इन्होंने जाति प्रथा का विरोध किया, भक्ति के साथ साथ सेवा कार्य पर भी इन्होंने जोर दिया। इन्होंने नेक कमाई करने का आदेश दिया और गृहस्थ धर्म को इन्होंने श्रेष्ठ धर्म माना, क्योंकि इनका मानना था कि गृहस्थ धर्म में रहते हुए ही हम समाज को सुधार सकते हैं, हम एकेश्वर की उपासना कर सकते हैं। और बाद में इनकी पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में मृत्यु हुई। नानक के उपदेशों ने बाद में एक संप्रदाय के रूप धारण कर लिया, जिसे हम सिख संप्रदाय करते हैं, कहते हैं। और बाद में इनके गुरुओं ने, जो दस गुरु हुए सिख संप्रदाय के, उनको बाद में इनके जो शिष्य थे सिख कहलाए। और धर्म के रक्षा तो बाद में इन्होंने सैनिक संप्रदाय का रूप धारण कर लिया। और बाद के इतिहास में हम लोग देखते हैं मुगलों से सिखों ने बहुत ही लड़ाई ली। अब इनके एक शिष्यों में हम कबीर के जो शिष्य थे, ये इनका दादू, दादू को हम देखते हैं, इनका जन्म पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में अहमदाबाद में हुआ। ये ब्रह्म संप्रदाय के गठन किया इन्होंने, और परम ब्रह्म या संप्रदाय दोनों कहा जाता है। जो दादू के गीत हैं गुरु ग्रंथ साहब में भी मिलते हैं, जो आदि ग्रंथ में। दादू के जो दोहे के वाणी में भी संग्रहित है। दादू की मृत्यु राजस्थान के राणाई नामक गांव में जयपुर में हुई थी, जो आज भी दादू पंथियों का मुख्य रूप से केंद्र है। सबसे बड़ा नाम आता है जो सगुण परंपरा में हमारा भक्ति आंदोलन, भक्ति संतों में चैतन्य महाप्रभु का। महाप्रभु इसलिए हम लोग इनको कहते हैं, इनका नाम चैतन्य ही था, क्योंकि ये कीर्तन परंपरा को सबसे फैलाने वाले कीर्तन परंपरा माना जाता है कि कीर्तन की जो परंपरा है चैतन्य से ही शुरू हुई, और इतने उसमें रम जाते थे कीर्तन में। और चैतन्य का स्थान जो है सगुण उपासना की परंपरा में अद्वितीय है, ये माना जाता है कि जो सगुण उपासना हम लोग मानते हैं निर्गुण और सगुण में सगुण उपासना। वास्तविक नाम इनका विशंभर था। जन्म इनका चौदह सौ छियासी ईस्वी में नवद्वीप आधुनिक नादिया, आज जो पश्चिम बंगाल में है, एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। और बचपन में इनको गौरांग था, निमाई भी कहा जाता था। चौदह वर्ष की आयु में कला एवं व्याकरण की उन्होंने टीका लिख दी थी। इतनी कम आयु में उन्होंने व्याकरण की टीका लिखी थी, कलाप व्याकरण की टीका लिखी थी, कलाप व्याकरण कहा जाता है इनको। नवदीप में न्यायशास्त्र की शिक्षा के लिए इन्होंने एक पाठशाला की भी स्थापना की। ये सोचा जा सकता है तो उस समय के समाज में उस समय पाठशाला की स्थापना की केवल न्यायशास्त्र की शिक्षा के लिए, ये बहुत बड़ी बात है। ईश्वरपुरी नामक संत से इन्होंने 22 वर्ष की आयु में दीक्षा ली थी, इनके गुरु माने जाते हैं ईश्वरपुरी। 24 वर्ष की अवस्था में आयु में एक केशव भारती में दीक्षा लेकर संन्यास धर्म अपना लिया था इन्होंने इन्होंने शादी नहीं किया था। लोग इन्हें कृष्ण चैतन्य कहते थे क्योंकि ये कृष्ण के पुजारी थे और कृष्ण के कीर्तन में इतने रम जाते थे, नाचने लगते थे कि इसलिए इनको चैतन्य महाप्रभु कहा जाने लगा। कृष्ण का अवतार भी कुछ लोग इनको कहते हैं। इन्होंने पुरी में यात्रा की, दक्षिण भारत में यात्रा की, गुजरात, मथुरावन, वृंदावन, लेकिन अंतिम रूप से इन्होंने ज़्यादा अपना जो शेष जीवन है पुरी में बिताया और इनकी पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी में मृत्यु हो गई। चैतन्य का मुख्य रूप से हम लोग उद्देश्य जो देखते हैं धार्मिक दृष्टिकोण, भक्ति मार्ग था। भक्ति मार्ग सर्वोच्च स्थान इन कृष्ण के प्रति अस्य अनुराग के कारण ही इनका कीर्तन मुख्य साधन था और कीर्तन का समस्त देश में प्रचार करने का बहुत बड़ा इनका रोल था, क्योंकि कीर्तन इससे पूर्व हमें कहीं लेखों में नहीं मिलता, इसलिए कीर्तन परंपरा को जो माना जाता है उद्घाटन करने वाले यही है चैतन्य। इनका भक्ति भाव था, चैतन्य की भक्ति भावना के नौ सिद्धांत थे मुख्य रूप से। एकेश्वरवाद था पहला, एकेश्वरवाद में उनके दो रूप थे, नारायण और कृष्ण राधा। दूसरा आदि शक्ति, इनके इष्ट देव हरि थे और हरि हरि आदि शक्ति है ये माना जाता था। इन्होंने माना है कि हरि आदि शक्ति है। तीसरा रस सागर, इनका मानना था कि कृष्ण रस सागर हैं और रस प्रेम का ही रूप है जो इष्ट उपासक के मध्य होता है। चौथा जीव आत्मा, मुख्य रूप से जीवात्मा, और उनका कहना था कि आत्मा का पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे चैतन्य, इसलिए सगुण परंपरा के थे, जो परंपरा हमारी पुरानी चली आ रही थी, सगुण परंपरा के थे संत। इन्होंने माना कि प्रति प्रकृति का जो बंधन था, आत्मा प्रकृति के बंधन में है और कर्म अकर्म विकर्म से आत्मा का पतन होता है, इसलिए हमें इसे बचना चाहिए। जो हम विकर्म अकर्म करते हैं उससे हमें बचना चाहिए। कर्म हमारा ऐसा होना चाहिए जिससे आत्मा का पतन न हो। और अगला जो है इनका प्रकृति से मुक्ति, इन्होंने माना कि धर्म, योग, वैराग्य तथा कृष्ण भक्ति के रस से आत्मा बंधन से मुक्त होती है।
और इनका अगला जो है अंचित भेदाभाव, जो इनका सिद्धांत था, परमात्मा आत्मा से भिन्न होकर भी दोनों अंश एक ही हैं। इनका मानना था कि आत्मा और परमात्मा दोनों भले हम मानते हैं कि अलग है, लेकिन दोनों का अंश एक ही है। इन्हों इनकी जो अगली है भक्ति, भक्ति पर इन्होंने विशेष रूप से जोर दिया। मोक्ष का जो अंतिम रूप है, रसलतम एकमात्र मार्ग भक्ति है, जो मोक्ष प्राप्ति का एक मार्ग, अंतिम मार्ग यही है कि हम उससे भक्ति मार्ग अपनाएं, जो ज्ञान कर्म की अपेक्षा ज़्यादा स्वतंत्र हैं, क्योंकि ज्ञान और कर्म, इनका मानना था कि ज्ञान और कर्म मार्ग कठिन है, भक्ति मार्ग ही बहुत सरल मार्ग है जिससे हम मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। उनके अनुसार भक्ति तीन प्रकार की होती है, एक साधन भक्ति, एक भाव भक्ति, एक प्रेम भक्ति। ये चैतन्य का मानना था। उनका जो अगला सिद्धांत था वैराग्य, संसार के प्रति वैराग्य ही मोक्ष का मार्ग है। उनका ये मानना था कि वैराग्य के द्वारा ही हमें मोक्ष प्राप्त हो सकता है। जो ये चैतन्य महाप्रभु ने भक्ति के जो साधन बताए, मुख्य रूप से इन्होंने कहा कि हरि के नाम स्वरूप कृष्ण की भक्ति में बाल लीला को उन्होंने महत्वपूर्ण स्थान दिया और कीर्तन परंपरा को उन्होंने बहुत ही आगे बढ़ाया। ये हम पहले ही बता चुके हैं आप लोगों को कि और कृष्ण भक्ति में बाल लीला को इसलिए उन्होंने महत्वपूर्ण बनाया। आज भी हम लोग देखते हैं जब कृष्ण जन्माष्टमी होती है तो बाल लीला का ही प्रसंग हर जगह रचा जाता है, क्योंकि इन्होंने हरि के नाम स्वरूप कृष्ण की भक्ति में जो बाल लीला उन्हीं को महत्वपूर्ण स्थान दिया इन्होंने। समाज के प्रति इनका जो दृष्टिकोण था, आडंबर और पुरोहित, पुरोहितों का अस्वीकार करते थे, आडंबर को इन्होंने अस्वीकार बिल्कुल किया। भक्ति संतों में ये विशेष रूप से आप सभी भक्ति संतों में गुण पाएंगे कि इन्होंने आडंबर विहीन, किसी ने भी जो परंपरावादी आडंबर था उसको मानने से इनकार किया। चैतन्य ने भी यही किया, इन्होंने आडंबर और पुरोहित दोनों को अस्वीकार किया। ये बाद में ये कृष्ण के अवतार माने जाते थे, इसलिए चैतन्य महाप्रभु कहे जाते हैं। उनके जो अनुयायी, मुख्य अनुयायी को वृंदावन में छह गोस्वामी कहा जाता है, जो मुख्य अनुयायी थे, आज भी हैं वृंदावन में। इनको छह, चूँकि लंबे समय ये वृंदावन में भी रहे और इसीलिए छह गोस्वामी कहा जाता है। एक नई चीज़ें इसमें आती हैं कि चैतन्य महाप्रभु के जो शिष्य थे उसमें मुसलमान भी थे, केवल हिंदू ही नहीं थे, मुसलमान भी थे। कृष्ण भक्ति को ऊंचा भावावेश प्रदान करना चैतन्य की मुख्य then है। जो हम आज देखते हैं कृष्ण भक्ति जो हमारा नए रूप में आप देखेंगे, ये विदेशों में भी बहुत फैला है कृष्ण भक्ति का जगह जगह। हम इसके अलावा हम देखते हैं ये तो उत्तर भारत और पूरे हमारी बात आती है। महाराष्ट्र में भी भक्ति आंदोलन का बड़ा रूप था और ज्ञानेश्वर जो मुख्य रूप से इसके संत थे, ज्ञानेश्वर द्वारा, और समाज सुधार के और धर्म सुधार दोनों क्षेत्र में ज्ञानेश्वर ने काम किया, मुख्य रूप से महाराष्ट्र में। उनके आंदोलन जो हुए थे उनको हम पंढरपुर आंदोलन कहा जाता है और पंढरपुर आंदोलन में एक विठोबा पूजा के प्रारंभ माना जाता है, इनके द्वारा किया गया था और आज भी विठोबा की पूजा महाराष्ट्र में बड़े धूमधाम से की जाती है।
दूसरे इनके जो शिष्य थे, एक प्रसिद्ध संत थे नामदेव, ये महाराष्ट्र परंपरा में ही आते हैं और इन्होंने ज्ञानेश्वर का साथ पूरे देश का भ्रमण किया था। कबीर ने जो नामदेव को आदर्श भक्त तक माना था, जो ये इनके ज्ञानेश्वर के जो शिष्य थे नामदेव, उनको आदर्श भक्त भी माना थे। वे राम के उपासक थे और राम को सर्वव्यापी मानते थे। भक्ति मुख्य रूप से हम लोग देखते हैं भक्ति आंदोलन क्या क्या समाज पर प्रभाव पड़ा, इफेक्ट ऑफ भक्ति मूवमेंट क्या क्या प्रभाव पड़ा मुख्य रूप से देखते हैं समाज पे। व्यवहारिक धर्म के रूप में प्रस्फुटित हुआ चारों तरफ, इसमें कोई आडंबर नहीं था। समाज इसको इसलिए लाइक किया कि भक्ति संतों ने समाज की जो मांग थी उसका इन्होंने प्रचलन किया, इसलिए व्यवहारिक धर्म के रूप में हमारे समाज में प्रस्फुटित हुआ। हिंदुओं को आसान्वित कर गया ये जो प्रभाव था, हिंदू समाज जो था हमारा, इससे बड़ा आसान्वित हुआ कि हमारे जो समाज है इससे बचेगा। भक्ति संतों ने इस पर बहुत बड़ा काम किया। ये इस परंपरा में हम सूरदास को देखते हैं, तुलसीदास को भी देखते हैं, कबीर को भी देखते हैं, नानक को भी देखते हैं। जो भक्ति संतों ने मुख्य रूप से जो प्रभाव डाला समाज पर, उस समन्वय का दृष्टिकोण, हिंदू और मुस्लिम समाज जो हमारा उस समय का था, क्योंकि पुराने हमारे पास जितने भी आक्रमणकारी आए भारत में, सभी यहाँ के समाज में समा गए, लेकिन एक मुस्लिम समाज है जो अलग रहा। और उस समय जो हमारा मुख्य रूप से केंद्र में मुस्लिम शासक थे और पूरे भारत में इनका प्रभाव था, और जो हमारा हिंदू समाज, बहुसंख्यक समाज जो से डरा सहमा रहता था, तो संतों ने यह कार्य किया अपने समाज को बचाने के लिए कि समाज में समन्वय का दृष्टिकोण हो, ऊंच नीच का भेद खत्म हो, जिससे हमारे समाज समन्वयवादी परंपरा का फैलाव हुआ। उन्होंने एक जो भक्त, चौथा जो भक्ति आंदोलन का प्रभाव हमारे समाज पे पड़ा, उस संकीर्णता का जो परित्याग किया गया। धीरे धीरे समाज को जो निम्न वर्ग था, समाज के मुख्य जो मध्यम वर्ग था, उच्च वर्ग था, उसके साथ साथ धीरे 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 वो संकीर्णता समाप्त हुई, लेकिन पूर्ण रूप से नहीं हुई, वो तो आधुनिक काल में जाके हुई। लेकिन मध्यकाल में जो संकीर्णता का परित्याग संतों ने जो प्रयास किया, जिसका कारण था रविदास का संत परंपरा में आना, कबीर का आना, मुख्य रूप से संकीर्णता का परित्याग के कारण ही ये लोग आए। जो मुख्य रूप से हम देखते हैं भक्ति आंदोलन मुसलमानों पर भी प्रभाव पड़ा, क्योंकि जो सूफी संत थे और भक्ति संत थे, दोनों का जो मुख्य रूप से आचार विचारों का प्रदान आदान प्रदान हुआ। समाज में मुसलमानों को समझने का हमें मौका भी मिला, उनके परंपराओं को समझने का मौका मिला। मुस्लिम जो आए उनको भी हिंदू समाज को समझने का मौका मिला। ये सबसे बड़ा प्रभाव रहा मुसलमानों का और हिंदुओं दोनों का, क्योंकि हम देखते हैं भक्ति संतों के भी जो बहुत सारे ऐसे मुसलमान थे और सूफी संतों के बहुत सारे मानने वाले हिंदू समाज था।
इसके बाद हम देखते हैं कि आडंबरों की समाप्ति भी भक्ति आंदोलन के प्रभाव के रूप में आती है। जितने आडंबर परंपरा, बहुत सारे आडंबर जो हमारे समाप्त हुए उस समय, जो भेदभाव था, आडंबर जितने थे उस समय के समाप्त हुए। और एक सबसे मुख्य कारण था निम्न जातियों का उत्थान हुआ। भक्ति आंदोलन के प्रभाव के कारण जो निम्न जातियों का उत्थान हमारे समाज में हुआ, उसके वजह से हमारा जो बहुसंख्यक समाज था वो मुख्य धारा में आने को उत्सुक हुआ और समाज के निर्माण में योगदान दिया। साथ साथ हम देखते हैं उस समय के क्षेत्रीय साहित्य का जो निर्माण हुआ, बहुत ही बड़ी बात है कि क्योंकि उसके बाद जो हमारी जो लोकल भाषाएं थी उसमें हमारे साहित्य का निर्माण हुआ जो आम जनता को उपलब्ध हो सका, और इसके वजह से हमारा समाज जो है भक्ति भक्ति आंदोलन संतों का जो मुख्य रूप से हमारी देन हम लोग देखते हैं। इसके बाद हम आएंगे भारत में सूफीवाद का जो प्रचलन हुआ। दोनों हम लोग साथ साथ इसलिए पढ़ते हैं कि भक्ति आंदोलन सूफीवाद माना जाता है कि सूफीवाद मुस्लिम धर्म से पनपा, और ये कहा जाता है कि विदेशों से ये सूफी मत कहा जाता है। रहस्यवाद की जो भावना थी इस्लाम में सूफी मत कहा गया। बहुत सारे लोग ये भी मानते हैं कि ये इसका मक्का से इसका प्रादुर्भाव हुआ। इस्लाम को ही ये लोग सूफी मत की दूसरी विशेषता मानते हैं, लेकिन ये भी एक तरह से भक्ति आंदोलन नहीं था। रहस्यवाद की भावना को जो हम इस्लाम में सूफी मत कहा गया है, माना जाता है। इस्लाम सूफी मत की दूसरी विशेषता प्रेम की भावना भी मानी जाती है। भारत में सूफी मत का वास्तविक जो आरंभ होता है माना जाता है ग्यारह सौ नब्बे ईस्वी से, जब शेख चिश्ती द्वारा अजमेर में खानकाह की स्थापना किया गया। और आज भी हम मानते हैं कि अजमेर के दरगाह पे सभी समाज के लोग जाते हैं। ग्यारह सौ नब्बे ईस्वी में उन्होंने खानकाह की स्थापना की अजमेर में। और मुख्य रूप से जो ये माना जाता है कि पृथ्वीराज चौहान ने एक बार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को हटाने के लिए अपने एक मंत्री को भेजा और मंत्री उनसे इतना प्रभावित हुआ कि उनका शिष्य बन गया, ये माना जाता है। ये जो हमारे विद्वानों ने सूफी शब्द शब्द का जो अर्थ दिया है, मुख्य रूप से सूफी शब्द की उत्पत्ति माना जाता है कि सफ़ा से मानी जाती है, सफ़ा। और दूसरा जो है सफ़ा का अर्थ ये कहा जाता है कि पवित्रता से होता है। कुछ विद्वानों की मान्यता ये भी है कि मदीना की एक मस्जिद के समीप सफ़ा एक स्थान है, वहाँ पे जिन लोगों ने शरण लिया उसके कारण इसे सूफ़ी, जो वहाँ के रहने वाले थे उनको सूफ़ी कहा गया। सूफ़ी शब्द कुछ लोग मानते हैं कि यूनानी शब्द सोफिया से बना, जिसका अर्थ होता है ज्ञानी। सूफ़ी जो है धार्मिक साधक होते थे, जो सामा मुख्य रूप से चोगे धारण करते थे, ऊनी चोगे धारण करते थे और समाज में घूमते रहते थे। लेकिन मुख्य रूप से हम देखते हैं कि जो सूफ़ी आते हैं, वो जितने भी सूफ़ी सूफ़ी हैं वो इस्लाम धर्म से ही आते हैं। तो ये कभी-कभी विद्वान ये भी मानते हैं कि ये इस्लाम धर्म का प्रचार करने के लिए समाज में घूमते रहते थे। सूफ़ी मत का उद्भव हम मुख्य रूप से देखते हैं कैसे हुआ। उस समय का जो समाज था, जो हमारा जब इस्लाम यहाँ पे आया आ तो गया था सातवीं शताब्दी में, लेकिन जो मुख्य रूप से केंद्र में आया वो बारहवीं शताब्दी में आया और जो हमारा बहुसंख्यक समाज था इनसे कटा रहता था। इसलिए सूफी संतों ने समाज की मुख्य धारा में लाने का, बहुसंख्यक समाज को लाने का प्रयास किया। सूफीवाद के विभिन्न चरणों को अगर हम लोग देखें कि भारत में कैसे ये पनपा, इसका पहला जो माना जाता है उबीदियत। उबीदियत का अर्थ होता है दुर्गुणों को नष्ट करना। जो सूफी हमारे संत ये बताए जो विभिन्न चरण उनके। दूसरा इनका मानना था कि हमें ईश्वर के इश्क में प्रवेश कर लेना चाहिए, इसमें जिसमें गुरु की आवश्यकता होती है और गुरु के द्वारा हम इसमें प्रवेश कर सकते हैं। तीसरा जो है जुहद, जुहद शब्द माना गया जो पवित्रता उसको हिंदी में कहा जाता है, जहाँ समस्त संसारिक इच्छाएं हमारी समाप्त हो जाएं, वो एक चरण माना गया है। और चौथा जो है मारिफत, ये माना जाता है सूफी संतों द्वारा कि इस स्थिति में जो साधक है, जो सूफी संत के मानने वाले, उनको दैवी ज्ञान की प्राप्ति होती है, दैवी ज्ञान प्राप्त करता है। और जो अगला चरण है इनका माना जाता है साधक जो है परमात्मा के विचार में हमेशा डूबा रहता है और ईश्वरीय ज्ञान को प्राप्त करता है, ईश्वर को प्राप्त करता है। जो अगला इनका चरण है हकीकत। हकीकत में इन्होंने कहा कि परमात्मा के जो स्वरूप का वास्तविक ज्ञान हमें होता है, जो साधक होता है, उनको जब हकीकत से उनका वार्तालाप होता है तो उनको परमात्मा का जो स्वरूप है उसका वास्तविक ज्ञान होता है, उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। चौ जो अगला चरण है इनका वसल या एकाकार हो जाना, ईश्वर के साथ एकाकार हो जाना और आत्मा जो और परमात्मा का अंतर समाप्त हो जाना। और जो इनका अगला चरण है फना, फना या संपूर्ण रूप से परमात्मा में अंतर्निहित हो जाना, विलीन हो जाना, अर्थात साधक की मृत्यु के समय फना की स्थिति प्राप्त करता था। ये चीज़ें जो हैं, जो हमारे मुख्य रूप से सूफी सिद्धांत हैं, प्रिंसिपल ऑफ सूफिज्म, उसका मुख्य रूप से जो बताएंगे अभी उसको देखिए। पहला जो इनका सिद्धांत है, परमात्मा का केवल अस्तित्व है। इनका ये मानना था सूफियों का कि परमात्मा का केवल अस्तित्व है। धर्म सत्य की ओर ले जाने वाला एक मार्ग है और सूफीवाद इसका श्रेष्ठ दर्शन है। विद्यार्थियों, तीसरा इसको जो चरण था, दृश्य और अदृश्य जगत परमात्मा से उत्पन्न होता है। सूफियों का यह मानना था कि हमारा जो जगत है वो दृश्य और अदृश्य दोनों जगत परमात्मा से ही उत्पन्न होता है। इन्होंने एकेश्वरवाद पे इन्होंने मुख्य रूप से जोर दिया, जितने भी सूफी थे, इनका पूरा इस्लाम धर्म ही एकेश्वरवाद पर आधारित है। अगला जो इनका सिद्धांत था, मनुष्य के समस्त कर्मों का कर्ता परमात्मा है। आज भी इस्लाम धर्म में यही माना जाता है कि हम जो कर्म करते हैं, अच्छा या बुरा, वो हमें ईश्वर कराता है। तो इनका भी मानना था कि मनुष्य के जितने भी समस्त कर्म हैं और करता है, सबका ही परमात्मा कराता है, हम अपने से कुछ नहीं करते। कार्य करने के जो इनका अगला जो है सिद्धांत, कार्य करने की स्वतंत्र शक्ति मनुष्य के पास नहीं है। वही चीज़ें आई जो मैंने पहले बताया कि इनका कहना है कि जो भी हम गलत सही जो भी करते हैं वो परमात्मा के कहने पे ही करते, अपने मन से नहीं करते। कार्य करने की स्वतंत्र शक्ति मनुष्य के पास नहीं है, परमात्मा के पास है। परमात्मा जो चाहता है वही हम करते हैं, मनुष्य अपने से कुछ नहीं कर सकता। ये उनका मानना था सूफियों का। जो इनका अगला सिद्धांत था, मुख्य रूप से ये मानते थे कि सूफी मृत्यु की कामना करता है, क्योंकि मृत्यु से आत्मा शरीर के बंधन से स्वतंत्र हो जाती है। जब हम देखते हैं इस्लाम धर्म को, यहाँ विशेष रूप से मैं कहना चाहूँगा, इस्लाम धर्म में इसीलिए वो मानते हैं कि जो ये कब्र गाड़ते हैं, इनका कहना है कि एक बार जिब्राइल आएगा और जिब्राइल जितने भी लोग मरे हैं इनका हिसाब एक बार में ही करेगा, फिर वो पूरा। इसीलिए इस्लाम धर्म कभी पुनर्जन्म को नहीं मानता। वो मानता है कि एक बार ही सबका निर्णय होगा और पुनर्जन्म फिर उनका दोबारा जब जन्म होगा, इसलिए कभी इस्लाम धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करता ही नहीं। तो इसीलिए सूफी जो है मृत्यु की कामना करता है, क्योंकि मृत्यु के बाद आत्मा शरीर के बंधन से स्वतंत्र हो जाती है। इनका अगला जो सिद्धांत था, साधना की प्रक्रिया से आत्मा पवित्र होती है। इनका ये भी मानना था, जैसे हम हिंदू संत परंपरा में हिंदू भक्ति आंदोलन के संतों ने माना कि साधना के द्वारा हम आत्मा को पवित्र करते हैं, ये भक्ति संतों ने भी माना था और इनका भी ये मानना था कि साधना की प्रक्रिया से आत्मा हमारी पवित्र होती है। इन्होंने एकेश्वरवाद का मनन किया। ये तो हमारा इस्लाम धर्म का मूल ही है एकेश्वरवाद। भक्ति संतों ने भी एकेश्वरवाद पे बहुत सारे ने जोड़ जोर दिया, ज़्यादातर भक्ति संतों ने। आप देखेंगे कि सूफी साधना में गुरु का, हम उसको मुर्शिद कहते हैं, सूफी संतों द्वारा मुर्शिद कहा गया है। सूफी साधना में गुरु को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है और गुरु के बिना आप ईश्वर को प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए हम जो भी परंपराएं सूफी संतों के देखते हैं, चाहे चिश्ती परंपरा हो, उसमें तमाम जो चिश्तियों के जो गुरु थे, आगे चल के तमाम महान संत हुए। अब आगे हम लोग देखते हैं भारत में सूफी मत का विकास कैसे हुआ। भारत में सूफी मत का विकास कैसे हुआ? मुख्य रूप से जो हमारे भारत में परंपराएं जो चली सूफियों का, उसमें सबसे महत्वपूर्ण फैलाव हुआ चिश्ती सिलसिला का, चिश्ती संप्रदाय का। और उसके जो मुख्य संत थे शेख मोइनुद्दीन चिश्ती थे। इनका जन्म जो माना जाता है ईरान के सिस्तान में हुआ था ग्यारह सौ इकतालीस ईस्वी में, और ये ग्यारह सौ नब्बे ईस्वी में अजमेर आए और उन्होंने खानकाह की स्थापना की और बारह सौ छत्तीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई। और जो चिश्तियों की जो परंपरा थी ये लगभग भक्ति संतों के आसपास थी, क्योंकि इनका जो कट्टरता नहीं था इनके में, सूफियों में और खासकर चिश्ती संप्रदाय में, इसलिए इनका फैलाव, इनका मानने वाले भारत में बहुत सारे लोग हैं, आज भी हैं। इनके जो मुख्य रूप से जो दूसरे इनके शिष्य थे शेख हमीदुद्दीन नागौरी, इनको सुल्तान तारिकीन का भी उपाधि दी गई थी और मतलब त्यागियों का सुल्तान इनको माना जाता है।
चिश्ती जो जितने भी हमारे संत रहे हैं सूफ़ी, वो ज़्यादातर उस शासन सत्ता से मानते थे कि दूर रहना चाहिए। तो इसीलिए शेख हमीदुद्दीन नागौरी इनके मुख्य चिश्ती के जो मोइनुद्दीन चिश्ती के जो शिष्य थे, उसके बाद उनके उनके शिष्य का नाम आता है शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। इन्हीं के नाम पे माना जाता है कुतुब मीनार का जो नामकरण हुआ इन्हीं के नाम पे ही माना जाता है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे। इनका बख्तियार का अर्थ होता है भाग्य बंधु और काकी का अर्थ होता है रोटियों वाला। इनके बाद जो आते हैं चिश्ती संप्रदाय में जो हमारे सूफी संत, जो प्रमुख रूप से फरीदुद्दीन गजे शंकर, शंकर एक उपाधि थी, ये काकी के शिष्य थे। और फरीद खासकर पंजाब क्षेत्र में बहुत ज़्यादा प्रचलित थे, इसीलिए आदि ग्रंथ में इनके भी दोहे पाए जाते हैं। आदि ग्रंथ में फरीद, बाबा फरीद के, बाबा फरीद कहे जाते थे ये, और काकी के शिष्य थे। इनका जन्म ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है बारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। इनके जो शिष्य थे बाद में माना जाता है शेख निज़ामुद्दीन औलिया। आप अभी देखे हो कि निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह जो है दिल्ली में है वर्तमान में। ये शेख फरीद के ही शिष्य थे। इनका जन्म बारह सौ छत्तीस ईस्वी में बदायूं में हुआ था, लेकिन मुख्य रूप से इन्होंने बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में मात्र बाईस साल की इस अवस्था में दिल्ली को इन्होंने आध्यात्मिक केंद्र बनाया था। ये माना जाता है कि इन्होंने सात सुल्तानों का शासनकाल देखा था, लेकिन किसी सुल्तान के बुलावे पे उनके वहाँ गए नहीं महल में निज़ामुद्दीन औलिया। इन्हें महबूब इलाही भी कहा जाता था, परमात्मा का प्रिय कहा जाता था। लोग मानते हैं कि ये जो हैं ईश्वर से साक्षात्कार करते थे, बैठे बैठे बातचीत किया करते थे। इनकी मृत्यु तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में हुई थी। इनके जो शिष्य थे अमीर खुसरो, अमीर खुसरो का बड़ा उच्च साहित्यिक स्थान है मध्यकालीन इतिहास में। बहुत सारे इन्होंने ग्रंथ लिखी है अमीर खुसरो ने। जन्म इनका बारह सौ चौवन ईस्वी में हुआ था पटियाला में। अमीर खुसरो बलबन के काल में उच्च साहित्यिक स्थान प्राप्त किया था। मुख्य रूप से इनका ये निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे, जैसा मैं पहले बता चुका हूँ आप लोगों को। निजामुद्दीन की मृत्यु के कारण औलिया सहन वियोग नहीं कर पाए थे, वियोग जो सहन नहीं कर पाए, और इनकी भी उसी समय मृत्यु हुई जब निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु हुई। इतने जुड़े थे ये एक अमीर खुसरो और निजामुद्दीन औलिया एक दूसरे से कि जैसे ही इनकी मृत्यु हुई, कुछ समय बाद ही इनकी भी मृत्यु हो गई थी। खड़ी बोली जो भारत में उस समय बोली जाती थी, खड़ी बोली में सबसे पहले काव्य रचना अमीर खुसरो ने की थी। इसके बाद आता है शेख सलीम चिश्ती। शेख सलीम चिश्ती की कब्र जो है फतेहपुर सीकरी में है, बुलंद दरवाजे में जब आप कभी जाएं तो बुलंद दरवाजे के पास जो कब्र दिखाई देगी वो सलीम चिश्ती की दरगाह है। ये अकबर के समकालीन थे और ये माना जाता है कि अकबर को जब पुत्र की प्राप्ति नहीं हो रही थी तो ये अकबर 22 किलोमीटर लगभग आगरा से 22 किलोमीटर दूर है फतेहपुर सीकरी। ये अकबर पैदल वहाँ से गया और इनसे आशीर्वाद प्राप्त किया। इसीलिए उसने अपने पुत्र का नाम सलीम रखा। जहांगीर का जो ओरिजिनल नाम है वो जहाँ सलीम है और ये माना जाता है कि उसी से, उन्हीं के आशीर्वाद से जहांगीर पैदा हुआ। और इसीलिए अकबर ने पूरा जो एक गांव था फतेहपुर सीकरी, उसके वहाँ पे उसने अपना राजधानी स्थापित किया बाद में। और आज भी आप जाएंगे तो पूरा फतेहपुर सीकरी में दरगाह और पूरा महल स्थापित है। लेकिन वहाँ बाद में जो है पानी की व्यवस्था न होने के कारण वो शहर नष्ट हो गया और बाद में अकबर को दोबारा आगरा को राजधानी बनाना पड़ा। जो चिश्ती सिलसिले के मुख्य रूप से सिद्धांत हम देखते हैं कि थे, उसमें था पहला कि सादगी और पवित्रता का इन्होंने जीवन व्यतीत करना था, स्वेच्छा से निर्धनता था, अभाव का जीवन अपनाना था, राजनीतिक गतिविधियों के प्रति ये बिल्कुल उदासीन रहते थे। ये मानते थे कि बिल्कुल इनसे दूर रहना चाहिए, बिल्कुल नहीं महलों में नहीं जाना पसंद करते थे। ये चाहते थे कि हम अपना अकेले कहीं गरीबों के बीच रहें। भूख और दरिद्रता को ईश्वरीय वरदान मानते थे, क्योंकि मानते थे कि हमें सुख सुविधाओं से दूर रहना चाहिए। मानव सेवा को ही ये परमात्मा की सेवा मानते थे और भावनाओं पे ये नियंत्रण रखना था, आचार विचार को शुद्ध रखना, ये चिश्ती सिलसिला का सिद्धांत था कि मानते थे कि हमें अपने भावनाओं पे नियंत्रण रखना चाहिए और आचार विचार को बिल्कुल शुद्ध रखना चाहिए। ईश्वर प्राप्ति के लिए इन्होंने माना कि अहम को नष्ट कर देना चाहिए, क्योंकि जब तक अहम मन में रहेगा ईश्वर की प्राप्ति बिल्कुल हो नहीं सकती। ये सभी चिश्ती जितने भी संत थे उनका ये मानना था कि अहम को मन में नहीं रखना चाहिए, जहाँ अहम आ गया वहाँ ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। ये हिंदू धर्म में भी ये बड़े, इसीलिए चिश्ती जितने भी संत थे हिंदू समाज में भी बड़े प्रतिस्थापित हुए, क्योंकि हिंदू मुसलमान में ये समन्वय स्थापित करना चाहते थे। बहुत सारे आज भी आप देखेंगे अजमेर के दरगाह पे बहुत सारे हिंदू जाते हैं, बहुसंख्यक हिंदू जाते हैं और सलीम चिश्ती की दरगाह पे भी जाते हैं, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पे भी जाते हैं। ये सभी हमारे चिश्ती संप्रदाय के संत थे। ये अद्वैतवाद में विश्वास करते थे बिल्कुल, और चिश्ती सिलसिले में संगीत का भी विशेष महत्व था। ये जो है, इसके बाद हम देखते हैं कि जो चिश्ती से जो हमारा सूफीवाद सूफी संत थे, उसमें दूसरा जो महत्वपूर्ण हमारा सिलसिला आता है, जो संप्रदाय आता है, सुहरावर्दी। इसके जो प्रवर्तक हैं भारत में जो माने जाते हैं, शेख बहाउद्दीन जकारिया थे। जकारिया ने इसकी भारत में स्थापना की। इनका जन्म जो है मुल्तान में ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ और इन्होंने खानकाह की जो स्थापना की मुल्तान में ही की। इनकी बाद में बारह सौ बासठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई। शेख सदुद्दीन आरिफ इनके शिष्य थे, उनके शिष्य शेख रुकनुद्दीन सुख थे और उनके जो शिष्य थे शेख जलालुद्दीन सुर्ख थे।
इसके बाद जो हमारा प्रमुख सिलसिला आता है भारत में, कादिरा, कादरी सिलसिला, इसके जो प्रवर्तक थे मुख्य रूप से अब्दुल कादिर जिलानी थे। और इसकी स्थापना ये माना जाता है कि भारत में मोहम्मद गौस ने की थी, लेकिन जो मूल स्थापना इसकी थी बगदाद में हुआ था बारहवीं शताब्दी में, जिसकी स्थापना अब्दुल कादिर जिलानी ने की थी। भारत में मुख्य रूप से मोहम्मद गौस ने इसकी स्थापना की थी कादरी सिलसिला का। और का, कादरी सिलसिला बहुत ज़्यादा जब आप देखेंगे कि मुग़ल काल में थोड़ा से ज़्यादा प्रचलित हो, क्योंकि दारा शिकोह जो था कादरी सिलसिला को मानने वाला था, जबकि कट्टर थे लेकिन इस्लाम समर्थक थे, लेकिन दारा शिकोह में स्थिति नहीं थी। दारा शिकोह बड़ा समन्वयवादी था और हिंदू धर्म के हिंदू धर्म के जो आप देखेंगे उपनिषदों का अनुवाद तक उसने दारा शिकोह ने किया। भले इस सिलसिले को मानने वाला था, लेकिन इस्लाम समर्थक पूर्णतः नहीं माना जा सकता है दारा शिकोह को। और दारा शिकोह मुल्ला शाह जो बदखसी थे, जो इस परंपरा को मानने वाले थे, उनका शिष्य था दारा शिकोह। ये एक रूढ़िवादी सिलसिला सामान्यतः माना जाता है और इस्लाम धर्म का समर्थक माना जाता है। अगला जो हमारा सिलसिला आता है नक्शबंदिया सिलसिला, नक्शबंदिया संप्रदाय सूफी संतों में, इसकी स्थापना चौदहवीं शताब्दी में ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी। मुख्य रूप से भारत में इसकी स्थापना ख्वाजा बकी बिल्लाह ने किया था और इसका जो व्यापक प्रसार प्रसार का जो श्रेय इनके दिया जाता है उनके शिष्य अहमद फारूकी को था और बहुत ही प्रचलित थे। इनका नाम शेख अहमद सरहिंदी भी कहा जाता था और ये अकबर जहांगीर के समकालीन थे। और इनका एक बहुत प्रसिद्ध नाम था मुजदीद, मुजदीद के नाम से माने जाते थे। और जो अंतिम हमारे इस सिलसिले के संत थे, अंतिम महत्वपूर्ण जो संत थे ख्वाजा मीर दर्द थे, ये रूढ़िवादी थे। और ये हम देखते हैं सूफी संत, संतों के सूफी मत का जो हम देखते हैं प्रभाव क्या पड़ा हमारे समाज पे, मुख्य रूप से हम देखेंगे प्रभाव तो एक तो समन्वय, समन्वय का हमारा प्रभाव जो हिंदू मुस्लिम समाज में समन्वय का स्थापना हो, समाज हमारा विकृत ना हो, ये प्रभाव पड़ा। संत, भक्ति संत और सूफी संत दोनों ने मिलकर ये प्रयास किया। बहुत सारे सूफी संतों ने और भक्ति संतों ने मिले, एक साथ मिले और इसका ये प्रभाव रहा कि समाज में भी मुस्लिम धर्म को जानने का मौका मिला, मुसलमान मुस्लिम समाज को मुस्लिम समाज और हिंदू समाज को मुस्लिम समाज को जानने का मौका मिला। अब बहुत सारी परंपराएं हम लोग देखते हैं हिंदू समाज में मुसलमानों ने अपनाया और मुसलमानों के बहुत सारे परंपराएं हिंदू समाज ने भी अपनाया। भाषाएं भी हमारी उसी तरह दोनों समाजों की, जो आज हम देखते हैं उर्दू, उर्दू में बहुत सारे भाषाएं हमारी हिंदी के भी मिलती हैं और हिंदी में भी उर्दू की बहुत सारी चीज़ें हमारी मिलती हैं। इस समय जो सूफी मत का एक बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा, साहित्य का सृजन, हमारे जो लोकल भाषाएं थी उसमें साहित्य का सृजन भी हुआ बहुत सारे भाषाओं में, ये बहुत बड़ी बात है। भक्ति आंदोलन में भक्ति संतों ने भी प्रयास किया, सूफी संतों ने प्रयास किया, जो साहित्य का सृजन लोकल भाषाओं में हुआ, जिससे हमारा साहित्य विकसित हुआ, पुष्पित हुआ, पल्लवित हुआ। और जो हमारा समाज था, समाज में एक बहुत ही जो ऊंच नीच का भेद था, सूफी मतों के, मत के आने के कारण हमारा समाज जो निचला वर्ग था, वो बिल्कुल इससे संतुष्ट रहा। और बहुत सारे लोग सूफी मत जो हमारे थे, उसके कारण संतों ने सूफी संतों ने जो प्रयास किया, बहुत सारे हम देखते हैं कि जो हमने चार सिलसिले आपको बताए, लेकिन जो नक्शबंदिया सिलसिला था, सुहरावर्दिया था, ये मुख्य रूप से जो माना जाता है, बहुत सारे विद्वानों ने माना है कि इनका मुख्य जो उद्देश्य था, ये था कि ये इस्लाम धर्म को प्रतिस्थापित करें। इसीलिए जो जितने सूफी संत थे, ये निचले तबके हिंदुओं के निचले समाजों में जाकर अपना पैठ बनाते थे। ये और ये पॉजिटिव दृष्टिकोण था। और बहुत सारे विद्वानों ने दोनों तरह की बातें कही हैं। और संतों का जो प्रयास, हिंदू मुस्लिम एकता की जो बात संतों का प्रयास था, सूफी संतों के प्रयास ने, हिंदू भक्तों ने भी बहुत सारे प्रयास किए संतों ने कि हमारा समाज जो है एक हो, हिंदू मुस्लिम समाज एक हो, जिस समाज प्रश्न। और अगर ये हम ये मानते हैं कि अगर भक्ति संत और सूफी संत अगर उस समय ये प्रयास नहीं किए रहते तो शायद जो आज का समाज हम भारतीय समाज देखते हैं, शायद हम लोग न देखते। ये चीज़ हम मान सकते हैं। धन्यवाद।